RD SHARMA SOLUTION देख रहे हैं, class 11 है, cHAPTER 26 Ellipse है ये, MCQ. सवाल संख्या है 9। The latus rectum of the conic, conic की इक्वेशन ये दी हुई है, इज लेटस रेक्टम कैसे निकालेंगे ये सवाल के बारे में हम चर्चा ऑलरेडी कर चुके हैं। तो कैसे करना होता है, हम परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे और इसको x square x minus h whole square by a square plus y minus k whole square by b square बराबर 1, इससे इक्वेट करेंगे या इस तरीके से बनाने की कोशिश करेंगे। जिससे हमें एच और के डायरेक्ट हमें सेंटर मिल जाएगा, ए और बी हमें सेमी मेजर और सेमी माइनर मिल जाएगा। और क्योंकि हमें लेटेस्ट रेक्टम मिल चाहिए तो हमें बी और ए पता होना चाहिए। इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, यहाँ देखिए three x square minus six x इसको ले लीजिए, four y square eight y यहाँ ले लीजिए, फाइव को इधर कर दीजिए। X square minus two x मैंने पिछले सवालों में बताया कि कैसे हम परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं, तो ये x minus one whole square हो जाएगा और ये y plus one whole square हो जाएगा। जो भी चीज़ यहाँ एक्स्ट्रा है वो यहाँ पर ऐड करनी पड़ेगी, मतलब जो भी आपने एक्स्ट्रा ऐड किया है वो यहाँ पर भी ऐड करनी पड़ेगी। 3 को नीचे ले लीजिए, 4 को नीचे ले लीजिए, कैसे, 12 को डिवाइड कर दीजिए सबसे, तीन चौको बारह, चार तिया बारह, तो ये हो गया x minus one y plus one whole square. खैर इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, हमको इसकी ज़रूरत है। तो ये ए स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर 4 है तो ये कितना हो जाएगा 2, बी स्क्वायर 3 है तो बी कितना हो जाएगा रूट थ्री, तो ए बी आ गया two b square by a, b square तो डायरेक्ट रख दीजिए आप, ये मतलब 3 रख दीजिए, टू इंटू थ्री, और ए की जगह आप 2 रख दीजिए, तो two into three by two कितना हो गया 3। ये इसका उत्तर है, इसका उत्तर जो आएगा वो ए आएगा। अगला सवाल है the equations of the tangents to the ellipse. आपको ये इक्वेशन दी है nine x square plus sixteen y square equals one forty four. The equations of the tangents to the ellipse this from the point two three are. अब इसमें क्या करना है, पहले एक Ellipse बनाते हैं। ये Ellipse हो गया आपका, the equation of the tangent of the ellipse from point two three. अब टू थ्री पॉइंट कहीं भी हो सकता है, वहां से आप इस पे टेंजेंट बना रहे हैं, तो कोई ऐसा हो सकता है, मान लीजिए, मान लीजिए ये पॉइंट है, मुझे नहीं पता टू थ्री वैसे यहाँ होता है लेकिन मैं यहाँ बना रहा हूँ आपको समझाने के लिए। तो ये एक टेंजेंट होगा, ये एक टेंजेंट होगा, ऐसे। तो ये जो टेंजेंट है, इक्वेशन इस टेंजेंट की निकालनी है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि सबसे पहले इस ये जो इक्वेशन है, आप देखें ये जो इक्वेशन है इसको हम जो स्टैंडर्ड फॉर्म है उसमें लिख लेते हैं। एक्स स्क्वायर पूरे को पहले 144 से डिवाइड कर दीजिए, 144 से, तो ये आएगा x square by sixteen y square by nine बराबर वन। अब आप देखिएगा कि जो इक्वेशन होती है टेंजेंट अगर Ellipse है तो उसकी इक्वेशन होती है y equals m x plus under root a square m square plus b square. ये कैसे आता है मैं आपको बता देता हूँ। ये क्या होता है कि आप ये एक लाइन की इक्वेशन मानते हैं y equals m x plus c, ऐसे मानते हैं, और उसका इसके साथ इंटरसेक्शन करवाते हैं, उसका इसके साथ इंटरसेक्शन करवाते हैं, यानी y की जगह आप एम एक्स प्लस सी रख दें तो उससे उससे जो आता है उससे ये बनता है, और ये इसको आप ए स्क्वायर बी स्क्वायर रखते हैं और फिर किसी तरीके से आप सी को जो कांस्टेंट है वो निकालने की कोशिश करते हैं और फिर उसको यहाँ पर इस जो जो कांस्टेंट निकलेगा इन दोनों के इंटरसेक्शन से वो आप यहाँ रख देते हैं, वही यहाँ पर ये सी रखा हुआ है। तो आपकी इक्वेशन क्या बन जाती है, उसको आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा, y equals m x plus under root a square m square plus b square. तो इसमें देखिएगा ए और बी की वैल्यू तो आपको पता ही है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर की यहाँ रख दीजिए। अब क्योंकि ये टेंजेंट जो आ रहा है वो किस पॉइंट से आ रहा है, वो आपका किस पॉइंट से आ रहा है, टू और थ्री से। तो आप यहाँ पर x की जगह टू रखिए, y की जगह थ्री रखिए, x की जगह टू y की जगह थ्री। इसको सॉल्व करेंगे, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। आप देखेंगे m zero और माइनस वन आएगा। तो m जब जीरो है, m जब जीरो है तो आप आप देखेंगे कि y की वैल्यू क्या आनी चाहिए, हम इस इक्वेशन में रख रहे हैं। M जब जीरो है, m जब जीरो है तो y कितना आता है, वो आपकी इक्वेशन यहाँ से यहाँ से निकल के आएगी। तो m जब जीरो है तो y थ्री है, m जब माइनस वन है तो y क्या है, माइनस एक्स प्लस वाई। तो y इक्वल्स थ्री और इसको ऐसे लिख सकते हैं x plus y equals five, तो x plus y equals five, y equals three. ये जो है ये दोनों इक्वेशन है इसकी। तो इसका जो सोल्यूशन आ रहा है वो डी आ रहा है, डी। अगला जो सवाल है इसमें कहा गया है the eccentricity of the ellipse. तो इसमें तो कुछ नहीं करना है, ये ऑलरेडी ऐसे सवाल हम देख चुके हैं। पहले तो परफेक्ट स्क्वायर बना दीजिए ना, और उसके बाद x square by x minus h whole square by a square plus y minus k whole square by b square equals one, ऐसे फॉर्म में कर दीजिए। तो यहाँ पर ये फाइनल आप ये कर लेंगे ना, ये बहुत बार हम कर चुके हैं इसको ना, इसलिए मैं यहाँ डायरेक्ट बता दे रहा हूँ। तो इसको इसके कंपेयर करेंगे, ए स्क्वायर बी स्क्वायर मिल जाता है। आप देखिए इसमें बड़ा कौन सा है छोटा कौन सा है, ये बड़ा है ये छोटा है, तो कोई दिक्कत नहीं है। One minus b square by a square under root ये एसेंट्रिसिटी हो जाएगी। यहाँ पर आप डाल दीजिए वैल्यू, तो ए थ्री और बी टू, तो आपने जब ये डाला वैल्यू तो क्या आते हैं, ये हो गया आपका रूट फाइव बाई थ्री। तो इसका उत्तर हो जाएगा डी, ग्यारहवें का उत्तर हो जाएगा डी। ये ट्वेल्थ क्वेश्चन है the eccentricity of the ellipse. इसमें भी यही करना है, इसमें तो खैर डायरेक्ट दिया हुआ है। तो x square by a square plus y square by b square equals one, यानी कि पूरे को आप थर्टी सिक्स से डिवाइड कर देते तो x square by a square plus y square by b square equal one आ गया। और इसमें ए देखिए, ए थ्री है, बी आपका टू है, क्योंकि ए स्क्वायर है ए बी स्क्वायर है, तो ए ग्रेटर देन मतलब ए बी से बड़ा है तो एसेंट्रिसिटी हो जाएगी one minus b square by a square. B square आपका चार रख दीजिए, ए स्क्वायर की जगह आप नाइन नाइन रख दीजिए, तो under root by five, under root five by three. तो इसमें भी ग्यारहवें और बारहवें दोनों के क्वेश्चन का answer root five by three ही है। ये तेरहवां सवाल है the eccentricity of the ellipse. इसमें भी यही करना है, फाइव एक्स स्क्वायर।
plus y square by one by nine बराबर वन। अब बताइए वन बाय फाइव और वन बाय नाइन में कौन सा बड़ा है? इसमें देखिए अगर आपको कोई परेशानी होती है तो दोनों को किसी एक नंबर से मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसके एलसीएम से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फोर फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करिए, इसको भी फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करिए, ये आता है नौ, ये आता है पाँच। तो कौन सा बड़ा हुआ? ये हुआ, ये बड़ा है, यानी कि ये ए स्क्वायर है हमारा, ये बी स्क्वायर हमारा। तो एसेंट्रिसिटी क्या होती है? Under root one minus b square by a square, under root one minus b square, b square यानी कि one by nine by one by five, तो ये हो गया under root one minus five by nine, nine ये हो जाएगा nine minus five by four यानी कि four, nine minus five by nine, four by nine, तो ये हो गया under root two by three, sorry बाहर आएगा ना, टू बाई थ्री, ये है इसका उत्तर। अगला है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें कहा गया है find the ellipse, for the ellipse ये। अब इस Ellipse के लिए आपको कहा गया है कि चार ऑप्शंस दिए, तो क्या क्या है इसमें? तो Ellipse आपको दिया है x square plus four y square बराबर नाइन, तो इसमें सबको तो पहले नौ से डिवाइड कर दीजिए, square by nine plus four y square by nine equals one, तो बनेगा x square by nine plus y square by nine by four equals one. तो इसमें ये ए स्क्वायर हो गया नाइन, बी स्क्वायर हो गया नाइन बाय फोर, इसका मतलब सीधी सीधी सी बात है कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर से बड़ा है, तो एसेंट्रिसिटी कितनी होगी? Under root one minus b square by a square, b square की जगह नाइन बाय फोर रखिए और ए स्क्वायर की जगह ये रखिए, तो हमारा एसेंट्रिसिटी हो जाएगा under root one minus b square by a square nine by four by ये आपका नाइन, तो ये बन गया आपका one by nine, one minus one by four, one minus one by four में क्या बना, ये फोर माइनस वन यानी कि थ्री बाय फोर, तो under root three by two आएगा ये। एसेंट्रिसिटी रूट थ्री बाई टू आ गया, तो एसेंट्रिसिटी इज वन बाई टू, पहला ऑप्शन तो गलत हो गया। फिर कहा गया लेटेस्ट रेक्टम क्या है, लेटेस्ट रेक्टम क्या है देखते हैं। लेटेस्ट रेक्टम है two b square by a, यही है ना, टू इंटू बी स्क्वायर क्या है nine by four by a, a कितना है थ्री, तो ये कितना बन रहा है आपका लेटेस्ट रेक्टम बन रहा है two into nine by four into three, three three ज़ा नाइन, टू टू ज़ा फोर, थ्री बाई टू। तो इसमें जो ऑप्शन है दूसरा वाला बी, वो सही हो गया। ये अगर आईआईटी या किसी एग्जामिनेशन का क्वेश्चन होता तो आप सब सारे सारी चीज़ें निकालते हैं, क्योंकि इसमें फोकस भी कहा गया है, डायरेक्ट्रिक्स भी कहा गया है, वो सारी चीज़ ऐसे यहाँ निकालेंगे आप। और आपको पता ही है कैसे निकालते हैं, plus minus a zero, directrix होता है प्लस माइनस ए बाई। लेकिन अब अगर आप देखेंगे तो इसमें ये जो है two by two two root three आ रहा है, लेकिन इसमें माइनस टू रूट थ्री दिया हुआ है, और ये आपका थ्री रूट थ्री दिया है मतलब आंसर में, लेकिन ये three root three by two आ रहा है। तो ये दोनों फोकस डायरेक्ट्रिक्स और एसेंट ये एसेंट्रिसिटी, एसेंट्रिसिटी तो खैर दिया ही नहीं हुआ है, एसेंट्रिसिटी हाफ दिया हुआ है जो रूट थ्री बाई टू आ रहा है। तो सही केवल हमारा जो आ रहा है वो लेटस रेक्टम है। इस ऑप्शन में अगर फोर्टीन क्वेश्चन आपके सामने हो तो आप देखिएगा केवल बी मैच कर रहा है। पंद्रह सवाल है, if the latus rectum of ellipse is one half of its minor axis, तो लोटस लेटस रेक्टम होता है टू बी स्क्वायर बाय, ये है one half of minor axis. मुझे ये समझ में नहीं आता, ये क्वेश्चन जो है ये चार बार हम कर चुके हैं, तो RD SHARMA में इतना रिपीटेशन क्यों है? खैर एनीवेज करना तो है ही। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये इससे मिलेगा आपको, ये ए बी यहाँ ले जाइए, टू बी स्क्वायर बराबर ए बी, क्योंकि जो मुझे फॉलो कर रहे होंगे वो देख रहे होंगे कि एक ही सवाल बार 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 आ रहा है, लेकिन मेरा इसमें कोई रोल है नहीं, क्योंकि जो क्वेश्चन हो तो सॉल्व करने हैं, तो वो बार बार एक ही चीज़ रिपीट हो रही है। तो ए बी से भी काट दीजिए, ए बराबर टू बी हो गया। अब एसेंट्रिसिटी होता है under root one minus b square by a square, a square की जगह रख दीजिए टू बी यानी कि four b square, b square b square cancel, one minus one by four यानी कि थ्री बाई फोर अंडर रूट में, तो रूट थ्री तो ऐसे रहेगा, फोर की जगह टू आ जाएगा, eccentricity root three by two. सोलवा सवाल है, इसमें कहा गया है an ellipse has its centre one minus one and semi major axis eight and it passes through point one three, the equation of the ellipse is. तो पहली चीज तो ये है कि हम जानते हैं इक्वेशन होती है x minus h whole square by a square plus y minus k whole square by b square बराबर वन। तो हमको सेंटर दिया है वन माइनस वन, तो सीधा आप यहाँ लिख दीजिए एक्स की जगह एच की जगह ये एच है ये के है, तो एक्स माइनस वन का whole square plus y minus k, minus और माइनस हो जाएगा, वाई प्लस वन का होल स्क्वायर और divided by a square b square बराबर वन। अब इसमें आपको कहा गया है सेमी मेजर एक्सिस आठ है, सेमी मेजर एक्सिस आठ दिया हुआ है, तो सेमी मेजर एक्सिस होता है ए, ये दिया है आपको आठ, ए स्क्वायर तो है ही आपके पास, सेमी मेजर ए होता है, सेमी माइनर बी होता है, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे ए स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये नहीं पता हमें, बराबर वन। लेकिन ये भी कहा गया है कि ये पास हो रहा है वन थ्री से, तो इसकी जगह वन रखिए, वन माइनस वन का whole square by sixty four plus y की जगह रखिए आप थ्री, थ्री प्लस वन का whole square by b square बराबर वन। तो ये तो खैर जीरो हो ही गया, वन माइनस वन जीरो होता है, इसको हटा दीजिए। ये आपका हो गया three plus one whole square यानी कि फोर स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर, तो बी आपका फोर आ गया है ना, तो बी स्क्वायर की जगह फोर यानी फोर फोर स्क्वायर यानी सिक्सटीन हो गया, तो इस जगह पे सिक्सटीन रख दीजिए। तो इक्वेशन क्या बनी, x minus one whole square by sixty four y plus one whole square by b square की जगह सिक्सटीन बराबर वन, तो बी है इसका उत्तर।
अब इसमें है चौबीस सवाल, तो हम एट एट ये सत्रहवां सवाल, ये इसको और कर लेते हैं, फिर अगला सवाल अगली बार करेंगे। तो सेवनटीन क्वेश्चन में कहा गया है the sum of the focal distance of any point on the ellipse in nine x square plus sixteen y square equals one forty four is. तो इसमें सीधा सा आपको फंडामेंटल लगाना है। पहले मैं इक्वेशन बता देता हूँ क्या होगी। Nine x square plus sixteen y square बराबर वन फोर्टी फोर, हम देख चुके हैं इसे कैसे करना है। पहले तो आप वन फोर्टी फोर से डिवाइड कर दीजिए पूरे को, तो ये आ जाएगा x square by sixteen y square by nine बराबर वन। ये हो गया। ये ए स्क्वायर है, ये बी स्क्वायर है। अब कोई भी एलिप्स बनाइए, ये हम कई बार डिस्कशन हमारा हो गया है, इसलिए आपको थोड़ा सा एक बार और मैं डिस्कशन करके बता देता हूँ। कोई भी पॉइंट ले लीजिए, यहाँ लीजिए, यहाँ ले लीजिए, कहीं भी ले लीजिए। तो अगर मैं यहाँ से कहूँ ये फोकस वन है, ये फोकस टू है, इसको मैं कहूँ ये डी वन है और इसको मैं कहूँ डी टू है, तो D one plus D two ये टू ए के बराबर होता है। टू इंटू ए, ए यानी कि में, अच्छा टू ए कहेंगे तो मेजर एक्सिस होगी, ए इंटू ए मतलब सेमी मेजर एक्सिस, तो D one plus D two होता है टू ए, ध्यान रहेगा। तो ए क्या है इसमें, ये ए स्क्वायर है ना सोलह, तो ए कितना हो गया आठ, तो टू ए कर दीजिए, टू इंटू आठ, टू इंटू ये फोर हो गया, ए है फोर, अंडर रूट लेंगे ना इसका, तो टू इंटू फोर कर दीजिए, कितना हो गया आठ, आठ है इसका उत्तर, सत्रहवें का आठ है उत्तर। अब एक काम करते हैं, ये जो अगले सवाल है अठारह से लेकर चौबीस, ये हम अगली बार करते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।